सिंधिया समर्थक इमरती देवी के फिर बिगड़े बोल, सरकारी जमीन पर कब्जा करने के लिए उकसाया। भाषण के बाद क्षेत्र में बलवा होने की आशंका, ग्वालियर कलेक्ट्रेट में बुलानी पड़ी बैठक। सिंधिया समर्थक कही जाने वाली भाजपा नेत्री और लघु उद्योग निगम के अध्यक्ष इमरती देवी का एक भाषण समाज में बढ़ रही जातिगत लपटों को हवा देने का काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये भाषण उन्होंने भितरवार क्षेत्र के गोहिंदा गांव में एक सभा के दौरान दिया था, जिसमें इमरती देवी साफ कहती हुई दिखाई दे रही हैं कि जिस सरकारी जमीन पर कब्जा करना हो वहां हम अंबेडकर जी की मूर्ति रखकर कब्जा कर लेते हैं और साथ ही समाज से भी ऐसा ही करने की अपील करती हुई वो नजर आ रही हैं। इस भाषण के बाद वहां उपस्थित जनता ने उग्र होकर नारे लगाए कि जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है। दरअसल भितरवार तहसील में आने वाले गोहिंदा गांव में पहले से ही एक जमीन को लेकर दो पक्षों में विवाद चल रहा है, जिसमें छियानवे गांव जाटव महासभा समिति के द्वारा जमीन पर पूर्व मंत्री इमरती देवी के कहे अनुसार अपना यानी जाटव समाज का कब्जा होना बताया जा रहा है। वहीं दूसरे पक्ष ने दस्तावेज पेश करते हुए बताया है कि जमीन उन्होंने तत्कालीन कलेक्टर की परमिशन से साल 2014 में बाकायदा रजिस्ट्री कराकर खरीदी है। ऐसी स्थिति में इमरती देवी के इस बयान के चलते विवाद को हवा मिली और प्रशासन को छुट्टी वाले दिन यानी 26 अक्टूबर को ग्वालियर कलेक्ट्रेट में दोनों पक्षों की बैठक बुलानी पड़ी। इसमें विशेष समुदाय के पक्ष में इमरती देवी उपस्थित थी। यह सुनवाई धारा 145 के तहत की गई, जिसमें शासन की मंशा थी कि किसी प्रकार का लड़ाई या दंगा ना भड़के, जिसके चलते आदेश पारित किया गया कि ग्राम गोहिंदा तहसील भितरवार की विवादित सर्वे क्रमांक 127 से 130 की भूमि पर जातिगत विवाद और शांति व्यवस्था भंग होने की प्रबल संभावना के चलते उस जमीन को शासन के अधीन लिया जाकर तहसीलदार को उसका रिसीवर नियुक्त किया जाता है। भाजपा नेत्री इमरती देवी के कहे अनुसार कहां स्थापित की गई अंबेडकर जी की मूर्ति तो नहीं हटाई गई, लेकिन वहां प्रशासन के द्वारा सीसीटीवी कैमरा और पुलिस फोर्स की तैनाती कर दी गई है। आपको सुनाते हैं भाजपा नेत्री इमरती देवी का भड़काऊ भाषण और अधिकारियों के बयान।
प्राइवेट प्रॉपर्टी को लेके दो पक्षों में विवाद हुआ है। आ, एक पक्ष का कब्जा है और एक पक्ष ने एडीजे कोर्ट से अपना जीता है। तो एक पक्ष का कहना है कि हम तीस साल से कब्जे में हैं और एक पक्ष का कहना है एडीजे कोर्ट से हमने जीत लिया है और अभी मामला उच्च न्यायालय में विचाराधीन है। तो पुलिस के द्वारा एडीएम न्यायालय में 145 के तहत सीआरपीसी 145 के तहत शांति बनाए रखने के लिए इस्तगासा पेश किया गया है, जिसकी सुनवाई हो रही है, जिसका आदेश आज सुनवाई के बाद आ, अंतिम आदेश पारित किया जाएगा और फिर प्रशासन उसका पालन कराएगा और किसी भी प्रकार से शांति भंग होने नहीं दी जाएगी। जो कोई भी शांति भंग करने का काम करेगा या कोशिश करेगा उस पर सख्त से सख्त दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी।